कुडा ले लो कुडा, गीला सुखार प्रकार का कुडा कच्चरा तुम साब एक मिनिट भाई क्या गंधगी फैला रखिया है, दुनिया कुडा भार फैकती है और तुकूडा बेच रहा है पर इसमें नहीं बात क्या है? यही के तु कूड़े वाला लग तो रहा है पर कूड़ा लेने के वज़ाए तु कूड़ा बेच रहा है क्या बात कर रहा है साब बहुत तगड़ा विजनेस है घर से कूड़ा उठाने में क्या मिलता है कुछ नहीं मिलता है कुडा लेकिन बेचने में बहुत तगड़ी कमाया है। है पर फूडा कुण है आप, मैं , मेरा मतलब आप जैसे लोग , कई कस्तमर है है सर और आप आप भी कई बाद़ ये खरीटते ही होंगे। नाइ बिलकुल नहीं, मैं पागल हुजr क्ईुड़ फ़रीद mains कर रहा मैं पागल हो जाओंगा तू कुड़ा दिखा पहले अचा खरीदिये गा मैं पहले बता रहा हूं कि आज मैं आल्लाइन पेमें नहीं लूँगा क्या एक लूँगा नहीं नहीं मुझे सिर्फ सेंपल देखना है अचा सेंपूल देखेंगे देखिए ये राज सूखा कचरा और ये गीला अपे ध्यान से देख ये बर्गर है ये कोल्ड रिंग के है एक्जाट्ली मैं पॉइंट ये कूड़ा और कचरा ही है पर एक बात बता तु इसे खूड़ा पोल के बेच रहा है इसे खरीदे का कोल लो कर लो बात अरे साब सबको पता है ये कचरा है तेकिन फिर भी दढ़ले से बिखता है और लोग इसे इंजॉई भी करते हैं आपको नमूना दिखा है आईए होटेल और रेस्टरंट में तो आपने भर भर के भीड़ देखे होगी एक बार उसे देखिए उस बिचारे के पास एक भी कस्टमर नहीं है जबकि वो शुद गन्ने का रस दे रहा है जो कि हमारी सिहत के लिए अच्छा है आजकल दिक्कत तो यही है दूद वाला घर घर ज होती है तो मीलो दूर चले जाएंगे क्या ना कि आजकल लोग स्वात के बारे में ज्यादा सोचते हैं सेहत के नहीं तुम यह जो ग्यान देते हो उससे लोगों को फरक भी पड़ता है पता नहीं और मैं इन सब चीजों का हिसाब भी नहीं ड़ता मेरा एक चीज मानना है कि आप कर्म करते रहो फल की चिंता मत करो पर एक बास समझनी आई तुम्हारा असली काम क्या है खूड़ा तो नहीं बेशते होंगे नहीं यह तो मैं जब भी फ्री होता हूं तो समाजिक जिम्मेदारी की तरह लोगों को जागरू करने निकल पड़ता हूं आज आप मिल गए तो आपको समझा दिया वो तो मैं समझ रहा हूँ बट काम क्या करते हो दिन गिन रहा हूँ मतला सर मुझे ऐंसली में अरे सर आपके जुकी हो गए बीमार तो मैं हूँ क्या है ना कि हम लोग बिना सोचे समझे कुछ भी उल्टा सीधा खाते हैं मन की सुनते हैं दिमाग की नहीं पर मन का क्या है मन तो साला चंचल है एक्चली मैं एक प्राइवेट कंपरी में जॉब करता था जिसके चलते हैं मुझे घर से दूर आना पड़ा तो तब से ये जंक फूड ये आसी बासी उल्टा सीधा खाके मुझे कैंसर होगे तब से मेरी यही कोशिश है कि जो मुझे हुआ है वो और किसी को ना हो तो बस जब भी फ्री टाइम होता है तो अपना ये जोला लेके टांके निकल लेता हूँ जागरूता फैलाने यार आज के दिन बहुत अलग है आज मैंने बहुत कुछ सीखा है आज के बाद मैं कभी ये सब जीजे ना खाऊंगा ना पिऊंगा और दूसरों को भी जागरू करूंगा कि वो भी आज के बाद ये सब उट्टी सीधी चीजे ना खाए ना पिये